हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू सम्तास किचन आज हम बनाएंगे साबू दाने का पोहा अगर आपको यह रेसिपी पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको सारी नए वीडियो मिलती रहें सबसे पहले हम एक कढ़ाई में तेल डालकर इसे गरम कर लेंगे और इसमें थोड़ा सा जीरा डालकर इसे चट टकने देंगे अब हम इसमें उबले हुए आलू डालेंगे एक से दो चुटकी हल्डी पाउडर नमक स्वाधन अचार डाल लेंगे और इसे फ्राई होने देंगे जब तक यह गोल्डन और क्रिस्प नहीं होगा अब हम इसे निकाल लेंगे और एक बर फिर हम टेल करम कर लेंगे और इसमें जीरा डालकर इसे चटकने देंगे इसके बाद हम इसमें हरी में इसी डाल लेंगे करी लीज हल्डी पाउडर हमने साबुदाने को अच्छे से धूल लिया है और इसे मलमल के कपड़े में दो खंटे के लिए बांगतर रखिया है अब हम इसे कढ़ाई में डाल लेंगे और इसे अची तरह मिक्स कर लेंगे करने के बाद अब हम इसमें इसमें सेंधा नमक और काली में इस पाउडर डालकर इसे मिक्स कर लेंगे करने के बाद अब हम इसे ढखकर पांक से साथ मिनिट के लिए मीडियम फ्लेम पे पका लेंगे अब हम इसमें मूंग फरे डालेंगे जिसे हमने रोस्ट करके ग्राइंड कर लिया था और इसे मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें फ्राई किया है आलू दो चमश निम्बू का राज धनिया पती डालकर अच्छा साई से मिक्स कर लेंगे मारा साबू दाने का पोहा बनकर बिल्कुल रेडी है लाज बनकर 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 आलकर अच्छा से मिक्स कर लेंगे